एचपीसीए मामले में कांग्रेस सरकार के समय में दर्ज हुए एफआईआर को सुप्रीम कोर्ट द्वारा निरस्त किए जाने पर बीजेपी मेंखुशी का माहौल है। प्रदेश बीजेपी प्रवक्ता नरेंद्र अत्री ने एफआईआर निरस्त मामले पर पूर्व कांग्रेस सरकार को खरी खोटी सुनाई है। अत्री ने कहा कि बदले की भावना से प्रताड़ित करते हुए अपने राजनीतिक विरोधियों को बदनाम करने के लिए एफआईआर दर्ज करवाई गई थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक फैसले के तहत निरस्त किया है, जो कि काबिले तारीफ है। प्रदेश बीजेपी प्रवक्ता नरेंद्र अत्री ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया और कहा कि इस निर्णय से साबित हुआ है कि पूर्व की वीरभद्र सिंह की सरकार ने आधारहीन तथ्यों के साथ एफआईआर दर्ज करवाई थी, जिसे आज कोर्ट ने निरस्त किया है। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि एचपीसीए पर कब्जा करने की मंशा करने की कोशिश के तहत ही सांसद अनुराग ठाकुर और पूर्व सीएम धूमल पर केस दर्ज हुए थे। अत्री ने कहा कि आज दूध का दूध और पानी का पानी हुआ है और आने वाले लोकसभा चुनावों में भी प्रदेश की जनता बीजेपी की झोली में चारों सीटें डालकर कांग्रेस को सबक सिखाएगी।
माननीय न्यायालय के इस निर्णय का स्वागत करता हूँ और इस निर्णय से एक बार फिर से ये स्पष्ट हुआ है कि एचपीसीए और श्री अनुराग ठाकुर जी को बदनाम करने के लिए पूर्व की वीरभद्र सरकार ने जो प्रयास किया था, जो झूठे आरोप लगाए थे, वो आधारहीन थे। और होना तो ये चाहिए था कि श्री अनुराग ठाकुर जी को क्रिकेट के साथ साथ अन्य क्षेत्रों में श्रेष्ठ काम करने के लिए प्रदेश सरकार उस समय की प्रोत्साहित करती, पर वीरभद्र जी के नेतृत्व में पिछली सरकार ने सत्ता में आते ही सबसे पहले काम केवल एचपीसीए पर कब्जा करने की मंशा के साथ एचपीसीए का दुरुपयोग करने के उद्देश्य से एचपीसीए पर झूठे केस बनाए, श्री अनुराग ठाकुर जी पर झूठे केस बनाए। और एक बार फिर से जिस तरह ये केस निरस्त हुए हैं, इससे ये प्रमाणित हो चुका है कि कांग्रेस ने केवल बदले की भावना से काम करते हुए अपने राजनीतिक विरोधियों को प्रताड़ित करने के लिए उन पर झूठे केस लगाए, उन पर झूठे इल्जाम लगाए, पर अब दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है और प्रदेश और देश की जनता भी इस बात को समझ चुकी है। शायद इसीलिए चाहे पिछले विधानसभा चुनावों की बात हो या आने वाले लोकसभा चुनावों की बात है, प्रदेश और देश की जनता इस बात का मन बना चुकी है कि जनता को विकास की राजनीति चाहिए, जो भारतीय जनता पार्टी की आज पहचान बन चुका है, और जो बदले की भावना से काम करने वाले लोग हैं उनको राजनीति से बाहर जाना पड़ेगा।